ये इन्हेलेशन श्वसन तंत्र के मसल्स को रिलैक्स करने का काम करता है और इस इन्हेलेशन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा मरीज को सांस की समस्या जब रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये उपयोग करने के लिए दिया जाता है, जिससे पेशेंट को अगर सांस लेने में दिक्कत हो रहा हो तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये दिया जाता है। और इस इन्हेलेशन का उपयोग सांस से जुड़ी किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या, मरीज को क्या दिक्कत, क्या तकलीफ रहता है, तब तब डॉक्टर के द्वारा ये इन्हेलेशन प्रेस्क्राइब किया जाता है। मरीज को ये डॉक्टर के द्वारा कब प्रेस्क्राइब किया जाता है, मरीज को क्या दिक्कत, क्या तकलीफ क्या तकलीफ़ रहता है, इसको यूज़ कैसे करना होता है, एक दिन में कितनी बार यूज़ करना होता है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट होता है कि नहीं होता है, इसका डोज क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी बताएंगे। budesonide जो इसमें फार्मूला होता है वो क्या काम करता है, चलिए जान लेते हैं। budesonide एक प्रकार का स्टेरॉयड है। ये काम क्या करता है, ये उन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक कर देता है जिसकी वजह से आपके एयरवे में स्वेलिंग और इन्फ्लामेशन आता है। इस समस्या को ठीक करने का काम ये इन्हेलेशन करता है। चलिए अब हम आपको इस इन्हेलेशन के यूज़ के बारे में बताते हैं, इसका यूज़ क्या क्या होता है। चलिए जान लेते हैं कि ये किस कंडीशन में मरीज को क्या दिक्कत, क्या तकलीफ रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये प्रेस्क्राइब किया जाता है। अस्थमा की समस्या में इस इन्हेलेशन का उपयोग करने के लिए डॉक्टर के द्वारा मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है। अस्थमा की समस्या में क्या होता है, मरीज को जो सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत की सामना करना पड़ता है और जैसे कि सीने में उसके टाइटनेस सा महसूस होने लगता है और जैसे कि उसे कई बार इतना ज़्यादा एक प्रकार से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है कि एकदम वो पूरी तरह से परेशान हो जाता है। तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये इन्हेलेशन है जो मरीज़ को प्रेस्क्राइब किया जाता है। अस्थमा की समस्या में आपने देखा होगा सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत की सामना करना पड़ता है और जैसे कि हम कह सकते हैं जब वो सांस छोड़ते हैं या फिर सांस लेते हैं तो सांस लेते या छोड़ते समय गड़गड़ाहट की आवाज़ आना, ये भी एक अस्थमा की समस्या देखा गया है। और जैसे कि सांस लेने में तकलीफ़ होना और खांसी एक प्रकार से उन्हें आना, तो ये अस्थमा का प्रॉब्लम होता है या अस्थमा की समस्या में ये सारा कंडीशन देखा जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये इन्हेलेशन प्रेस्क्राइब करते हैं मरीज को। क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इन्हेलेशन प्रेस्क्राइब किया जाता है मरीज को यूज़ करने के लिए, जिसे सीओपीडी भी कहते हैं। तो इस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये इन्हेलेशन मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है। सीओपीडी की समस्या में क्या होता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि अब मरीज या व्यक्ति है जो जिसको सीओपीडी की समस्या रहती है, अगर वो कोई काम करता है तो उसकी सांसें फूलने लगती हैं, या फिर वो अगर थोड़ा बहुत चल लेता है तो उसमें भी उसकी साँसें फूलने लगती हैं, उसे सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ की समस्या होने लगता है। इस समस्या में क्या देखा गया है सीओपीडी की समस्या में सांस लेने में दिक्कत होने लगेगी, गड़गड़ाहट की आवाज़ आएगी और जैसे कि उसके सीने में टाइटनेस सा महसूस होने लगेगा, दर्द सा, हल्का हल्का दर्द सा भी हो सकता है। और सीओपीडी की समस्या में क्या देखा गया है कि व्यक्ति को खांसी काफ़ी लंबे समय तक चलता रहता है और इस समस्या में मरीज को बलगम की भी समस्या होता है, यानी उसे बलगम भी आता है। बलगम हरे, पीले या फिर सफ़ेद रंग का बलगम हो सकता है। और इस समस्या में क्या होता है कि आपके श्वसन तंत्र में बार-बार संक्रमण होता है। सीओपीडी की समस्या में इसका उपयोग किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा मरीज को प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए जान लेते हैं इसका डोज क्या होता है, इसे लेना कैसे होता है। जैसे कि जो इस इन्हेलेशन का डोज होता है ये डॉक्टर के द्वारा मरीज की दिक्कत, उसकी समस्या और उसकी परेशानी को देखते हुए डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का डोज निर्धारित करके मरीज को लेने के लिए बताते हैं। जो इस इन्हेलेशन का डोज होता है एडल्ट में डॉक्टर के द्वारा ये दिन में दो बार ये लेने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा इस इन्हेलेशन का उपयोग करने के लिए मरीज को देते हैं। डॉक्टर मरीज की उसकी दिक्कत और उसकी समस्या को देखते हुए और भी बहुत सारी बीमारियों में ये इन्हेलेशन प्रेस्क्राइब करते हैं। चलिए अब हम आपको इस इन्हेलेशन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं, इसका क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि आपके सिर में दर्द की समस्या हो सकती है, आपके पेट में दर्द की समस्या हो सकती है, आपको नोज़िया या वोमिटिंग के जैसा महसूस हो सकता है, आपको डिजीनेस की समस्या हो सकती है, चक्कर की समस्या भी हो सकती है। तो अगर इनमें से आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो ये इन्हेलेशन तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप तुरंत संपर्क करें।